Forearm fracture, radius ulna, यानी कि इस साइड होती है रेडियस, इस साइड होती है अंदर साइड में अल्ना बोन। इनका कोई सेफ्ट का fracture हुआ है, प्लास्टर कटा है या फिर कोई सर्जरी होके प्लेट पड़ी थी, तो उन सब के बाद हमारी wrist या फिर जो है हमारी फोर आर्म इस तरह से घूम नहीं रही, यानी हम डमरू टाइप का नहीं बजा पा रहे हैं, ऐसे पूरा नहीं घूम रहा है। तो इसके लिए मैं सिंपल सी बेस्ट एक्सरसाइज बताऊंगा, साथ ही साथ में मैं आपको लाइव करके भी दिखाऊंगा तो कैसे कैसे हम कौन कौन सी एक्सरसाइज को परफॉर्म कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। और एक बात जरूर कहूँगा, पिछली वीडियोस की तरह चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है हम यूजफुल कंटेंट आपके लिए ऐसे ही बनाते रहते हैं। देखिए friends, forearm fracture, forearm में होता क्या क्या है मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये होता है ह्यूमरस बोन, ठीक है, ये होता है इधर इस साइड में रेडियस, ठीक है, इधर मोटा उभार मिलता है रेडियस का, इस साइड में होता है अल्ना। अब मैं आपको पूरा वीडियो में आपको अच्छे से समझा पाऊं इसलिए मैं आपको बेसिक से लेके उसके एक्सरसाइज तक लेके चलूंगा, जिससे आप आगे की एक्सरसाइज समझ पाएंगे। आपका हाथ ऐसे ऐसे नहीं हो रहा है, जरूर होगा, आप बस इस बात को समझिए कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। एक आपको टेबल की जरूरत पड़ेगी, इसकी ये टेबल है और इस टेबल पे रखने के बाद आपको हाथ रखने की आवश्यकता पड़ेगी। यहाँ पर मैं एक टॉवल का सहारा ले लेता हूँ, ठीक है, ये थोड़ा सॉफ्ट है टॉवल, इसलिए मैं इस हाथ को यहाँ पर रखूँगा और सारी एक्सरसाइज मैं इस पर आपको करके दिखाऊंगा और बहुत ही ज़्यादा आसान होगी। आप खुद ही कर सकते हैं और सेल्फ भी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से बताऊंगा, आप इसको ट्राई भी कर सकते हैं। इसमें मैंने वॉच इसलिए पहनी है जिससे कि आपको लगे कि मैं wrist को ऐसे फोर आर्म को, यानी कि मैं सुपाइनेशन प्रोनेशन मूवमेंट जब कर रहा हूं तो इसमें घड़ी आपको घूमते हुए, ट्विस्ट होते हुए, मुड़ते हुए दिख रही होगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस साइड होती है रेडियस, इस साइड होती है अल्ना। अब मैं आपका मूवमेंट ये वाला नहीं हो रहा है, ये वाला आपका हाथ ऐसे है, इस डायरेक्शन में है, मानी उल्टा। अब ये ऐसे नहीं हो रहा ऐसे, तो ये कैसे होगा? आपके कोई ह्यूमरस या फिर जो है यहाँ पर सेफ्ट ऑफ जो है रेडियस या अल्ना क्या आपके fracture हुआ था, उसके बाद आपकी फोर आर्म स्टिफ हो गई, ठीक है, तो उसके लिए आपके लिए ऐसे ऐसे प्रयास नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल सी टेक्निक है जो कि आपको हाथ को यहाँ रखना है और आपको सीधा हाथ ऐसे रखना है, चाहे तो और ऊंचा ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पर हाथ को रखना है, ये इसका एक्सिस बन जाएगा और बहुत ही बेटर ये हो पाएगा, ठीक है। तो आप मेरे जो है इस एक्सरसाइज पे ध्यान दीजिएगा, मैं किस तरह से परफॉर्म करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर इस ग्रिप को, इस हाथ को ऐसे करके यहाँ पर रख लेना है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर रखने के बाद में इसको हल्का हल्का सा ऐसे टर्न करना है, हल्का हल्का, तो इसको इस साइड से ऐसे करके कर सकते हैं, ठीक है। इस साइड को ऐसे से आप खुद मोबिलाइज इसको हल्का हल्का कर सकते हैं। इसको आप 1 2 3 मिनट तक कर सकते हैं। फिर इसको करने के बाद आपको हाथ को यहाँ पर पकड़ना होगा, फिर आप इस तरह से इसको हल्का हल्का सा घुमा सकते हैं, ठीक है। यानी हल्का सा यहाँ पर हाथ रखा पीछे और हल्का सा यहाँ थोड़ा सा दबाव किया और हाथ को इस तरह से घुमाया, फिर हाथ को इस साइड किया, फिर हाथ को इस तरह से फिर से जो है सुपाइनेशन मूवमेंट किया। अब मैं इसमें बताऊंगा दो मूवमेंट होते हैं जिसमें हम लोग डमरू बजाते हैं, ठीक है, यानी कि हम ऊपर और नीचे करते हैं। उन दोनों मूवमेंट्स में इस वाले मूवमेंट जो हमारा हाथ उल्टा होता है रखा हुआ ऐसे, तो इसको बोलते हैं हम प्रोनेशन और इसको बोलते हैं हम सुपाइनेशन। यानी कि आप इस पे गौर कीजिए, ये होता है प्रोनेशन यानी उल्टा हाथ और ये होता है सीधा हाथ। अब आप हथेली ऊपर कर लेंगे तो इसे सुपाइनेशन बोलते हैं, इसको प्रोनेशन। ये दो मूवमेंट तभी होते हैं जब हमारी रेडियस अल्ना आराम से रोटेट हो रही होंगी। तो इसको करने के लिए आप दूसरी टेक्निक और भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें मैंने आपको दूसरे व्यक्ति यानी पैसिव मूवमेंट आपको बताए हैं, वो आपको वीडियो आई बटन पर मिलेगा। ये सिंपल से तरीके से मैंने आपको हाथ की एक्सरसाइज करने के मेथड बताए थे। और एक एक्सरसाइज मैं आपके लिए बताऊंगा जिसमें आप इस तरह से हाथ पकड़ के इस तरह से आप जो है एक जो है बील पुली को जो हमारे पास होती है उसको आप घुमा सकते हैं इस साइड से, और आपके हाथ में मोशन बढ़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसमें आपको थोड़ा सा पेन भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा पेन नहीं होगा क्योंकि बहुत लाइट एक्सरसाइज है। आपको थोड़ा सा चलाना है और फिर इसके बाद आपको पैसिव मूवमेंट की ओर जाना पड़ेगा। पैसिव मूवमेंट बोले तो आपको कोई दूसरा व्यक्ति एक्सरसाइज करेगा, उसमें आपके लिए मैंने आई बटन पर वीडियो दिखाया है कैसे करके हम लोग एक्सरसाइज करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा, मैंने बेसिक जानकारी दी थी कि इस साइड होती है रेडियस, इस साइड होती है अल्ना, इन्हीं दोनों पे हमारा ये मूवमेंट होता है सुपाइनेशन प्रोनेशन। तो मैं मिलता हूं किसी अन्य वीडियो के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक। तब तक के लिए बाय, अपना रखिए ख्याल।